हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो आज आपके साथ मैं शेयर करने वाले हूँ बहुत ही टेस्टी और yummy delicious recipe mushroom Manchurian. तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो hello everyone, welcome to my channel. आप देख रहे हैं neelam ki recipes, मैं हूं नीलम। तो आज आपके साथ मैं ये टेस्टी चटपटी सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, ग्रेवी वाली Mashroom Manchurian, जो बहुत टेस्टी और बहुत ही यमी है। और ये रेस्टोरेंट से भी टेस्टी आप घर में बना सकती हैं छोटे छोटे यूनिक ट्रिक के साथ। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना है। लास्ट में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक बोल लिया है और इसमें मैंने लिया है 2 स्पून कॉर्नफ्लोर और 2 स्पून मैदा। इनको अच्छी तरह मैंने मिक्स कर लिया है। इसमें मैं डालूंगी 1 स्पून यहाँ पे लहसुन की चटनी, जिसकी रेसिपी अगर आपने नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगी, आप देख लेना। थोड़ा सा ब्लैक पेपर और इसमें बहुत थोड़ा सा सॉल्ट, और इनका हम एक बहुत ही स्मूथ सा बैटर बना लेंगे, जिससे कि हम जो हमारा मंचूरियन है उसको हम अच्छी तरह फ्राई कर सकें। तो इसलिए इसका जो बैटर है बहुत ज़्यादा थिन, बहुत ज़्यादा थिक नहीं करेंगे, बस स्मूथ सा, जिसे कि डीपली इसमें हम डिप करके और मशरूम को हम छान सकें। तो इस तरह थोड़े थोड़े पानी डाल के हम इसका जो बैटर है वो तैयार कर लेंगे। ये देखिए पानी एक साथ ज़्यादा नहीं डालेंगे, तो ये मुझे थोड़ा सा थिक लग रहा है तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी और डालूंगी। लिटिल वाटर डाला है मैंने। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लिया। अब इसमें मैं मशरूम डालूंगी। तो यहाँ पे देखिए ये आपका बैटर तैयार हो गया है। तो यहाँ पे जो मशरूम मैंने लिया है उन्हें मैंने थोड़ा सा गर्म पानी में वॉश कर लिया है, ये देखिए अच्छी तरह से। तो अब इनको हम थोड़ा सा डिप कर लेंगे इसमें, और मैंने इन्हें दो दो टुकड़ों में कट कर लिया है। अगर आप चाहें तो आप इनको साबुत भी रख सकते हैं या आप और भी छोटे पीसेस कर सकते हैं, इट्स योर चॉइस। तो मैंने इसे इस तरह कट कर लिया है और इनको अच्छी तरह मैंने इसमें मिक्स कर लिया। अब क्या करेंगे कि एक पैन लेंगे और उसमें तेल गरम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ऑलरेडी मैंने तेल गरम कर रखा है इसमें, और अब इसमें एक एक मंचूरियन को करके, सॉरी एक एक मशरूम को हम इसमें डीपली फ्राई कर लेंगे। तो अगर आप चाहें तो आप स्पून की हेल्प से भी कर सकती हैं, या अगर आप चाहें तो आप अपने हैंड के भी हेल्प से इसमें डाल सकती हैं। ये देखिए जब इसे हम फ्राई करेंगे तो गैस का फ्लेम इसे डालते समय थोड़ा सा मीडियम कर लेंगे, क्योंकि तेल हो सकता है इसके छींटे बाहर आए। तो यहाँ पे देखिए इसे गोल्डन ब्राउन होने तक से मैंने इन्हें फ्राई कर लिया है। अब इन्हें हम तेल से बाहर कर लेंगे, क्योंकि ये बिल्कुल फ्राई हुआ, हमें इन्हें बस हल्का सा फ्राई ही करना है। ये देखिए, और मैंने मीडियम फ्लेम पे ऑलरेडी फ्राई किया है, तो ये बहुत ही अच्छे गोल्डन ब्राउन हो गए। इनको अब गैस से बाहर कर लेंगे। और अब इनके चलिए इनका जो ग्रेवी है वो तैयार करने की तरफ प्रिपेयर कर लेते हैं कि वो हम कैसे बनाएंगे, क्योंकि अगर आपको ड्राई पसंद है तो आप ऐसे भी बना सकती हैं, लेकिन मैं यहाँ पे ग्रेवी वाला बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है, इसमें हम डालेंगे एक ऑयल। ये देखिए जिसमें मैंने फ्राई किया था मैं वही गर्म अभी तेल है तो उसको ही मैं इसमें डाली हूँ दो स्पून के लगभग। और इसमें सबसे पहले हम डालेंगे onion. Onion मैंने रफली onion चॉप कर लिया है इस तरह छोटे छोटे पीसेस में एक बड़े साइज़ के onion को। और यहाँ पे मैं डालूँगी लहसुन और अदरक। आप देखेंगे कि मंचूरियन बना रही हूँ या चिली बना रही हूँ। इसका सबसे सीक्रेट जो हमारा फ्लेवर जो आपको बिल्कुल Resturent Style में चाहिए वो होता है लहसुन और अदरक की जो मात्रा है वो थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए और इनका कभी भी आप पेस्ट नहीं बनाएं। अगर आप ग्रेवी में डाल रहे हैं तो हमेशा ये सीक्रेट जो टिप्स है और एक रेसिपी की ये सीक्रेट है जो वो है कि ये आप हमेशा अगर छोटे छोटे पीसेस करके इसमें आप ज़्यादा क्वांटिटी में अदरक और लहसुन डालते हैं तो इससे आपके चिली या मंचूरियन का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पे देखिए हमें किसी भी सब्जियों को ज़्यादा पकाना नहीं रहता है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा स्प्रिंग onion ऐड करूँगी क्योंकि अभी विंटर का सीज़न है तो ये ईजिली मिल जाता है हमें मार्केट में। तो इन सभी को मैंने एक से डेढ़ मिनट इस तरह भून लिया है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे क्योंकि हाई फ्लेम पे ये जल सकता है, जलना बिल्कुल नहीं चाहिए। सारी सब्जियां हमें क्रंची चाहिए। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा गाजर ऐड करेंगे। ये देखिए गाजर यहाँ पे मैं ऐड करूँगी। और क्योंकि अभी विंटर का सीज़न है, carrot, कैबेज या बीन्स हो अगर आपके पास तो आप डाल सकती हैं। तो सारी चीज़ें इसमें बहुत ही टेस्टी लगती हैं हरी सब्जियाँ, और साथ में ये हेल्दी भी हो जाती है। तो अब इसमें हम डालेंगे कुछ सॉस। तो सबसे पहले इसमें मैं ऐड करूँगी tomato sauce. अगर आप डाल रही हैं तो आप टू स्पून डाल सकती हैं, लेकिन मैं अंदाज से ही मैं इस तरह डाल ले रही हूँ। तो टू स्पून डाल रही हूँ इसमें मैं यहाँ पे सॉस। उसके बाद इसमें मैं डालूँगी यहाँ पे, अगर आपके पास चिली सॉस है तो आप वो डाल लीजिए, लेकिन ये है लहसुन की चटनी जो मुझे बहुत पसंद होती है चिली में बनाने या चिली या मंचूरियन जो भी बनाइए, कलर तो अच्छा आता ही है, साथ ही इसका जो टेस्ट है वो भी बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए इसमें मैंने डाला है, यहाँ पे मैं चिली सॉस नहीं डाल रही, अगर आप चाहें तो आप चिली सॉस डाल सकती हैं। उसके बाद हमारे कलर आए इसका अच्छा, इसलिए इसमें थोड़ा सा soya sauce डालेंगे और इसके साथ साथ इसमें थोड़ा सा टेस्ट भी आता है। तो धीरे धीरे इसका कलर आप देख सकती हैं कि चेंज हो रहा है। तो इन्हें भी हमें ज़्यादा नहीं भुनना क्योंकि सारे ingredients ऑलरेडी सभी तो पके हुए ही हैं। तो इनको हम बहुत थोड़ा सा इस तरह भूनेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा सॉल्ट, क्योंकि ऑलरेडी मैंने इसमें जितने भी मसाले डाले हैं या सॉरी सॉस डाले हैं उसमें ऑलरेडी सॉल्ट होता है, इसलिए आप डालने से पहले एक बार ज़रूर टेस्ट कर लें। मुझे ग्रेवी वाला बनाना है इसलिए इसमें मैंने हाफ टी स्पून सॉल्ट ऐड किया है। अब यहाँ पे हम डालेंगे capsicum. Capsicum को मैंने पहले इसलिए नहीं डाला था क्योंकि हमें capsicum इस तरह क्रंची क्रंची हरा हरा दिखता हुआ चाहिए, तो इसलिए capsicum को मैंने बाद में डाला है। अब इसको हम थोड़ा सा इस तरह भून लेंगे। ये देखिए उसके बाद इसको बिना टाइम वेस्ट किए अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, क्योंकि हमें, आप देख सकती हैं मसाले देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं और हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि सारे सॉस तो ऑलरेडी पके रहते हैं। तो इसमें पानी मैं डालूँगी। पानी मैं बताई कि ग्रेवी वाला मैं बना रही हूँ, अगर आप ग्रेवी वाला नहीं बना रही तो आप इसमें अभी बिना पानी डाले भी इसको बना सकती हैं। तो इसमें मैंने डाला है पानी। पानी मैं अपने ज़रूरत के अनुसार या आप भी अपने ज़रूरत के अनुसार डाल सकती हैं। और इसमें मैं डालूँगी वेज मंचूरियन मसाला। इसको डालने से क्या होता है कि जो हम कॉर्नफ्लोर या मैदा थिक करने के लिए डालते हैं वो डालने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, इससे ही आपकी ग्रेवी जो है वो थिक हो जाएगी। तो एक पैकेट यहाँ पे मैंने मंचूरियन मसाला डाला है, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और लगभग कलर भी इसके अच्छे हो जाते हैं। तो अलग से आपको कुछ और मसाले डालने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप थिक ग्रेवी करने के लिए कॉर्नफ्लोर या मैदा एक स्पून घोल के और इसमें डाल सकती हैं। उसके बाद ऊपर से आप ब्लैक पेपर भी डाल सकती हैं, लेकिन मैंने मंचूरियन मसाला डाला है इसलिए मैं ये दो चीज़ इसमें नहीं डाल रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये थोड़ा सा थिक हो गया है, तो इसमें पानी थोड़ा सा मैं और डालूंगी। ये देखिए अब इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही है। अब इसमें बिना टाइम वेस्ट किए क्या करेंगे हम कि इसमें हम डालेंगे जो हमने बॉयल सॉरी फ्राई करके रखा है मशरूम को, वो इसमें हम डाल लेंगे। तो आप देख सकती हैं सब्जियों का कलर कितना अच्छा है हमारे मशरूम का कलर, सॉरी ग्रेवी का कलर। तो ये जो हमारा मशरूम है इसमें हम ऐड कर लेंगे, ये देखिए, और इनको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसकी खुशबू इतनी अच्छी आती है, जब इसे बना के आप खाएंगे तो आप बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा आपको लगेगा। इसमें मैं आपने देखा कि मैंने कोई भी कलर इसमें ऐड नहीं किया है, जबकि रेस्टोरेंट में जब आप खाती हैं तो उसमें ऑलरेडी कलर ऐड रहता है, तो हमें अलग से कलर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। ये ऑलरेडी कितना अच्छा लग रहा है देखने में, बहुत ही टेस्टी भी लग रहा है। अब इसे हम एक मिनट तक सिर्फ बॉयल कर लेंगे, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा देर तक इसे नहीं बॉयल करना है। तो ये देखिए हमारा जो मंचूरियन है वो बॉयल हो गया है। अब गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे, लेकिन उससे पहले इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालना है, वो है ये देखिए ग्रीन चिली। यह बिल्कुल ऑप्शनल है, बट अगर आप डालें तो इसका लुक बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे देखिए, चलिए अब हम मंचूरियन को प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए हो गया ना, बहुत ही लाजवाब टेस्टी सा मंचूरियन बन के बिल्कुल तैयार है। आप इसे पराठे, फ्राइड राइस और नान किसी के साथ भी खाइए, ये बहुत टेस्टी लगेगा। और आपने देखा कि इसको बनने में टाइम भी बहुत ही कम लगा, झटपट सा बन जाने वाला ये रेसिपी है। और इसका देखने में लुक तो आप देख ही रही हैं कितना यमी लग रहा है, लग रहा है ना रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा टेस्टी, क्योंकि इसमें मैंने कोई ऐसा इंग्रेडिएंट्स ऐड नहीं किया है जो कि हमारे लिए हार्मफुल हो। ये बिल्कुल नेचुरल तरीके से मैंने बनाया है। तो चलिए आप सभी को मेरा ये Mashroom Manchurian की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा। तो चलिए किसी नए यूनिक रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।